गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज का अपना टॉपिक है CBSE Class 8 TOPIC प्रत्यय, डिस्क्रिप्शन प्रत्यय प्रत्यय के भेद। तो प्यारे विद्यार्थी, आज देखते हैं कि प्रत्यय क्या होता है, ये कितने प्रकार के होते हैं तथा हिंदी भाषा में इनका प्रयोग कैसे किया जाता है। तो सबसे पहले अपन प्रत्यय के बारे में देखते हैं कि प्रत्यय का क्या अर्थ होता है, प्रत्यय किसे कहते हैं। प्रत्यय शब्दांश होते हैं, शब्द नहीं। कहने का मतलब है कि प्रत्यय जो होते हैं वो पूरा शब्द नहीं होता है, शब्द का एक हिस्सा या भाग होता है। शब्दांश शब्द के अंत में जुड़कर उसके अर्थ में नवीनता ला देते हैं। मतलब शब्दांश जो होते हैं वो किसी भी शब्द के अंत में जुड़ते हैं, बाद में जुड़ते हैं और बाद में जुड़ करके उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं। प्रत्यय का प्रयोग स्वतंत्र रूप से किया जाता है, मतलब इस पर किसी का दबाव नहीं होता, एक स्वतंत्र रूप से इनका यूज किया जाता है। अब ये इसकी डेफिनेशन है कि वे शब्दांश जो शब्द के अंत में जुड़ कर के उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं, ऐसे शब्दों को प्रत्यय कहते हैं। ऐसे शब्दांश जो होते हैं वो प्रत्यय कहलाते हैं। जैसे मूल शब्द, प्रत्यय और नवीन शब्द। तो मिल में आवट जोड़ा तो मिलावट शब्द बना। इसी तरह काम में एरा जोड़ा तो कमेरा बना, और लड़का में पन जुड़ा तो लड़कपन बना। तो ये नए नए शब्द बन रहे हैं, इनके अर्थ में अपने आप परिवर्तन हो जा रहा है और ये प्रत्यय जुड़े गए हैं। आगे देखते हैं प्रत्यय के भेद। प्रत्यय के दो भेद होते हैं, प्रत्यय दो प्रकार के होते हैं। पहला है कृत प्रत्यय और सेकंड है तद्धित प्रत्यय। तो पहला देखते हैं कृत प्रत्यय क्या होते हैं कि वे प्रत्यय जो क्रिया की धातु के अंत में जुड़ करके उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं। जो क्रिया होती है और क्रिया की जो धातु होती है उनके अंत में ये प्रत्यय जुड़ते हैं और जुड़ करके उसके अर्थ में नवीनता ला देते हैं, वो कृत प्रत्यय कहलाते हैं। और कृत प्रत्यय से बनने वाला जो नया शब्द होगा उसको कृदंत कहते हैं, कृदांत कहलाएगा वो। जैसे लिख प्लस आवट लिखावट, लिख प्लस आवट लिखावट। तो लिख यहाँ पे धातु धातु है, क्रिया की धातु है और उसके अंत में अपन आवट प्रत्यय जोड़ा है, तो नया जो शब्द बना है लिखावट, तो इसके अर्थ में भिन्नता आ रही है, अर्थ में परिवर्तन आ गया है। और ये जो नया शब्द बनता है इसको अपन कृदंत शब्द कहेंगे। इसी तरह सज प्लस आवट, सज धातु, उसके अंत में आवट प्रत्यय जोड़ा है तो नया शब्द सजावट बना, ये कृदंत बन गया। इसी तरह घबरा प्लस आहट, घबराहट, तो ये नए शब्द बनते इनको कृदंत प्रत्यय कहेंगे। और ये धातुएं हैं और इन धातुओं के अंत में ये प्रत्यय जुड़ रहे हैं और ये सारी क्रियाएं की धातुएं हैं, इसलिए इनको कृदंत प्रत्यय कहेंगे। तो कृदंत प्रत्यय से मतलब हुआ कि क्रिया की धातु के अंत में जुड़ने वाले जो प्रत्यय होते हैं और फिर उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं, उन्हें कृत प्रत्यय कहते हैं। कृत प्रत्यय के भेद देखेंगे कि कृत प्रत्यय भी कई प्रकार के होते हैं। कृत प्रत्यय के पांच भेद होते हैं, जिनमें पहला है कृतवाचक कृत प्रत्यय, क्रमवाचक कृत प्रत्यय, करणवाचक कृत प्रत्यय, भाववाचक कृत प्रत्यय और क्रियावाचक कृत प्रत्यय। इस प्रकार से ये कृत प्रत्यय के पांच भेद हुए, जिनमें पहला है कृतवाचक कृत प्रत्यय। जिस प्रत्यय द्वारा बने शब्द जो किसी कर्ता का बोध कराते हैं उन्हें कृतवाचक प्रत्यय कहते हैं। मतलब कि क्रिया के कर्ता का बोध कराने वाले जो प्रत्यय होते हैं उनको कृतवाचक कृदंत प्रत्यय कहते हैं। तो एक तरफ अपन देखते हैं कि कृतवाचक कृत प्रत्यय दिया हुआ है अक और अकड़, और इधर मूल शब्द दिए हुए हैं ये चाल, धाव, भूल, गुम। तो चाल और धाव है उनमें अपन अक प्रत्यय जोड़ेंगे तो चालाक बन गया, और धाव में जोड़ा तो धावक। चालक, चालक मतलब चलाने वाला और धावक मतलब दौड़ने वाला। इस तरह से ये कर्ता का बोध करा रहे हैं। इसी तरह से अकड़, भूल में अकड़ जोड़ा तो भुलक्कड़ हुआ, घूम में अकड़ जोड़ा तो घुमक्कड़। तो भुलक्कड़ और घुमक्कड़ ये भी कर्ता का बोध कराने वाले प्रत्यय है, इसलिए इनको कृतवाचक प्रत्यय कहेंगे। दूसरा है क्रमवाचक कृत्य प्रत्यय। जिस प्रत्यय से बने शब्द क्रम का बोध कराते कराते हैं उन्हें क्रमवाचक कृत प्रत्यय कहते हैं। मतलब इन प्रत्ययों के नाम से ही पता चल रहा है। तो एक तरफ कृत, क्रमवाचक कृत प्रत्यय, मूल शब्द और नए शब्द। जैसे नी जोड़ेंगे सूंग में तो सूंगनी, ओढ़ में जोड़ेंगे तो ओढ़नी, और कतर में जोड़ेंगे तो कतरनी। इसी तरह से ना प्रत्यय, खा, बचा, गवा। खा में ना प्रत्यय जोड़ेंगे तो खाना, बचा में न जोड़ेंगे बचाना, और गवा में जोड़ेंगे गवाना। आगे ओना, बीच में जोड़ेंगे, बीच धातु में जोड़ेंगे तो बिछोना, खेल में जोड़ेंगे तो खिलौना। इस तरह से ये क्रमवाचक कृत प्रत्यय हुए। अगला तीसरा है करणवाचक कृत्य प्रत्यय। जिस प्रत्यय से बने शब्दों से क्रिया के साधन का बोध हो, मतलब क्रिया के साधन से की जा रही है, उसको अपन करणवाचक कृत प्रत्यय कहते हैं। जैसे करणवाचक कृत प्रत्यय नी जोड़ेंगे मथ में तो मथनी, चट में जोड़ेंगे तो चटनी, और घट में जोड़ेंगे तो घटनी। तो ये सारे साधन हो गए कार्य करने के, क्रिया करने के। ना, ला में जोड़ेंगे तो लाना, गा में जोड़ेंगे तो गाना, और जा में जोड़ेंगे तो जाना। तो लाना, गाना और जाना। इसी तरह से उ प्रत्यय जो है, झाड़ू में जोड़ेंगे तो झाड़ू, और आड़ में जोड़ेंगे तो आड़ू। तो ये सारे नए जो शब्द बन रहे हैं इनके द्वारा हमें क्रिया करने के साधन का बोध हो रहा है, इसलिए इसको करणवाचक कृत प्रत्यय कहेंगे। अगला है भाववाचक कृत प्रत्यय। जिस प्रत्यय से बने शब्द से भाव का बोध हो उसे भाववाचक कृत प्रत्यय कहते हैं। जैसे आई, सुन, सुन में जोड़ा तो सुनाई, पढ़ में जोड़ा तो पढ़ाई, और लिख में जोड़ा तो लिखाई। तो सुनाई, पढ़ाई और लिखाई। इसी तरह से आवा प्रत्यय, दिख में जोड़ा तो दिखावा, छल में जोड़ा तो छलावा, भूल में जोड़ा तो बुलावा। तो दिखावा, छलावा और बुलावा। इसी तरह से अंत प्रत्यय जोड़ेंगे, भीड़ में जोड़ा तो भिड़ंत, गढ़ में जोड़ा तो गडंत और रट में जोड़ा तो रटंत। तो भिड़ंत, गडंत और रटंत ये सारे भाववाचक कृत प्रत्यय हुए। इस तरह से ये पांच प्रकार के कृत प्रत्यय होते हैं। धन्यवाद।